हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pixel-add में। और आज जो हमारा सब्जेक्ट है वो है कलर करेक्शन को लेकर है। पर जनरली लोग जो कलर करेक्शन करते हैं वो आरजीबी मोड में करते हैं, पर मैं आज आपको जो बताने जा रहा हूँ बहुत अच्छी टेक्निक है और बहुत कम लोग शायद इसके बारे में जानते हैं। वो है lab color mode. इसके थ्रू भी आप बहुत अच्छा कलर कलर करेक्शन कर सकते हैं। ये आपको आज़ादी देता है, ब्राइटनेस कंट्रास्ट में इंडिविजुअल आज़ादी देता है और कलर को सेपरेटली आप इसमें करेक्ट कर सकते हैं। ये इसकी विशेषता है। तो जैसे कि आप ये इमेज देख रहे हैं, इसमें लैब कलर सिलेक्ट है और मैं आपको चार्ट दिखा रहा हूँ। तो अगर आप रेड से ग्रीन की तरफ जाएंगे तो प्लस रेड कहलाता है, प्लस ए रेड रेड कहलाता है और माइनस ए ग्रीन कहलाता है, इसका जस्ट अपोजिट। इसी तरह जो माइनस बी है ये हमारा ब्लू कलर टोन पे जाता है और प्लस बी जो है वो ग्रीन टोन की तरफ जाता है। तो जनरली जो कलर का चार्ट होता है दोस्तों वो हमारा लगभग लगभग इन्हीं कलर कलरों से मिला हुआ बना हुआ होता है। इसमें सारे आरजीबी कलर होते हैं। पर ये मोड आपको एक आज़ादी देता है कि आप इस मोड के थ्रू अगर आपकी इमेज में ब्राइटनेस कंट्रास्ट ज़्यादा है या कम है तो आप उसको सेपरेटली यहाँ पे अपने हिसाब से मैनुअली तरीके से घटा बढ़ा सकते हैं और कलर में इसका कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा। और जनरली जब हम आरजीबी कलर करेक्शन करते हैं तो अगर हम अगर अपनी ब्राइटनेस कंट्रास्ट को छेड़ते हैं तो हमारे कलर में भी बहुत सारा कलर करेक्शन में बहुत सा कलर का वैल्यू बदल जाती है। तो ये जो मोड है दोस्तों ये कलर करेक्शन के लिए बहुत ही शानदार मोड है। तो इसी का tutorial लेके मैं आया हुआ हूँ। तो चलिए हम tutorial की तरफ चलते हैं। पर tutorial में चलने के पहले दोस्तों मैं चाहूँगा कि आप मेरे Pixel-add को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल का नोटिफिकेशन दबा दीजिएगा, तो मैं आपको आने वाले और भी नए नए तरह के tutorial आपको आप तक पहुंचते रहेंगे और आप इससे बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो चलिए हम इस इमेज को बंद करते हैं और अब सीधे हम इमेज पे काम करेंगे। तो दोस्तों मैं मैंने क्या किया हुआ है यहाँ पे कलर करेक्शन के लिए ये इमेज ली हुई हैं। इनमें से मैं एक इमेज उठाता हूँ। मान लीजिए मैंने ये इमेज उठाई, ठीक है। इसका मोड अभी आरजीबी है, ये आप देख रहे हैं यहाँ पे आरजीबी मोड है। अब इसको मैं मोड में जाके, इमेज में जाके, मोड में जाके इसका कलर कर देता हूँ।
lab color correction. तो दोस्तों आपको ऐसे समझ में नहीं आएगा कि इसमें क्या चेंज हो गया, पर आ, मैं इसकी कॉपी और बनाता हूँ, एक जस्ट एक लेयर और बनाता हूँ, या इसको एक लेयर और बनाता हूँ। पर आप देखिए अब ये मोड में आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे बंद दिख रहे होंगे, ठीक है। इसी तरह से आप अगर इसमें चैनल में जाएंगे तो चैनल में देखिए आपको चैनल में मैंने जो आपको वहाँ पे पहली स्लाइड में बताया था कि लाइटनेस, इसके लिए ये अलग से एक चैनल बना देता है। आप अपनी इमेज में लाइट को कम ज़्यादा यहाँ यहीं से कर सकते हैं। दूसरा आपको एक चैनल बना के देता है वो ए, तो मैंने जो आपको वैल्यू बताई थी कि रेड और ग्रीन की वैल्यू बताई थी, इसी तरह से दूसरे चैनल में मैंने बताया था आपको बी, तो बी में मैंने आपको ग्रीन और ब्लू के बीच की वैल्यू बताई थी। तो आप इस चैनल में जो कर सकते हैं वो ये कर सकते हैं कि आप इंडिविजुअल आप इसमें करेक्शन कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको वही करेक्शन करके बताता हूँ। तो मैं अपनी लेयर में जाता हूँ, ठीक है। लेयर में जाने के बाद मैं आप यहाँ पे कर्व करेक्शन बनाता हूँ, ठीक है। तो कर्व में भी अब आप देखेंगे ये तीन चैनल हमारे आ गए हैं, लाइटनेस, ठीक है, ए और बी, ये चैनल हमारे पास हैं। अब अगर हमको करेक्ट करना है अपनी इमेज में, मान लीजिए मेरे को ये इमेज में थोड़ा सा डीप टोन चाहिए और डार्क चाहिए, तो मैं जनरली कुछ नहीं करूँगा। आप आप ये वॉच कीजिएगा, देखिए इसमें कलर में कोई फ़र्क नहीं आ रहा और मेरी इमेज जो है यहाँ से डार्क सेटल हो रही है। अभी आपको इसलिए नहीं समझ में आया क्योंकि सिर्फ इसमें मैंने लाइट और डार्क की वैल्यू बढ़ाया हूँ। अब देखिए मैं ए चैनल में जाता हूँ, ए चैनल में मैं जैसे ही स्लाइडर को ग्रीन की तरफ लेके जाऊँगा तो मेरी इमेज में ग्रीन की एक टोन आ जाएगी। इसको बैलेंस करने के लिए मैं इस, इस ग्रीन को नेगेटिव की तरफ लेके जाऊँगा, तो ये देखिए ये बैलेंस हो गया। अब मैं फिर नई बी में जाता हूँ, बी में जाने के बाद भी मैं सेम प्रक्रिया करता हूँ। ये देखिए इतनी रिच टोन आपको मिल जाएगी। आप अपने हिसाब से जो आपको टोन चाहिए वो एडजस्ट कर सकते हैं। तो देखिए इसमें क्या हुआ अभी, आ, इसमें हुआ यह है कि आप अगर चैनल में जाएंगे, चैनल में जाते हैं और मैं सिर्फ ये देखिए मैंने जो आपको पहले इमेज दिखाई थी इसमें लाइट और डार्क की वैल्यू, मिड टोन की वैल्यू इसने इंडिविजुअली इस चैनल में बढ़ा दी है। नेक्स्ट चैनल में मैं जा रहा हूँ तो ये देखिए मैंने ना आपको यहाँ पे ब्लू की वैल्यू ज़्यादा दिख रही होगी, और नेक्स्ट चैनल में जाते हैं तो ये सारे चैनल अगर हम बंद कर देते हैं और फिर देखते हैं तो कलर की जो वैल्यू है अलग-अलग उस पर ही काम करता है। तो आपको ये करेक्शन मिल सकता है। और फिर आप अगर चाहें तो यहाँ पे आ, इस पर आप अपने हिसाब से और, और भी करेक्शन कर सकते हैं। मैं आपको एक टेक्निक और दिखाऊंगा इसमें, ये हाथ वाली। देखिए मुझे यहाँ पे ये अभी भी ये, देखिए मैं ना कलर में नहीं हूँ, कलर में जाता हूँ। ये देखिए मैं यहाँ से इसकी वैल्यू कम ज़्यादा कर सकता हूँ, जहाँ मुझे सेपरेटली इस पर काम करना है। ये देखिए, ये देखिए। तो दोस्तों आप इस तरह से बहुत सा अच्छा करेक्शन कर सकते हैं। और आई होप मेरे ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। और दोस्तों मैं यहीं ख़त्म नहीं कर रहा हूँ, इस, इसके लिए मैं आपको एक ड्रॉप शीट बना के दूंगा। वो ड्रॉप शीट आपको इस tutorial के लिंक में मिल जाएगी और उसके थ्रू आप एक साथ अपनी हज़ारों फ़ोटो को एक साथ करेक्ट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों मैं आपके लिए एक ड्रॉप शीट बनाना सिखाता हूँ मैं आपको कि आप एक साथ कैसे हज़ारों की संख्या में फ़ोटो को करेक्शन कर सकते हैं। विंडोज़ एक्शन में जाता हूँ और मैं यहाँ पे एक सेट बनाता हूँ, नया न्यू सेट बनाता हूँ, ठीक है। इसको lab color के नाम से बना देता हूँ एक सेट। और मैं यहाँ जाता हूँ और एक न्यू एक्शन बनाता हूँ, ठीक है। रिकॉर्ड न्यू एक्शन करता हूँ। इसका मैं नाम कुछ भी दे देता हूँ, अभी जीरो वन दे देता हूँ। रिकॉर्ड करता हूँ। तो रिकॉर्ड करने के लिए जैसे ही मैं रिकॉर्ड करता हूँ तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पे ना रेड का एक ऑप्शन चालू हो गया है। मतलब ये जो अभी भी अभी जो मैं भी photoshop में जो भी कमांड दूंगा वो सारी की सारी रिकॉर्ड होगी और एक्शन में कन्वर्ट हो जाएगी। तो देखिए मैं ओपन करता हूँ फाइल, मैंने ये फ़ाइल ओपन करी तो ये देखिए ओपन की कमांड उसने अपने पास ले ली। अब इसी तरह से मैं जाता हूँ, इसका मैं मोड चेंज करूँगा क्योंकि मुझे इसमें कलर करेक्शन lab color के हिसाब से करना है, तो मैं जाके मोड को lab color कर दूँगा। तो देखिए कन्वर्ट मोड हो गया ये, ये भी एक कमांड मेरी रिकॉर्ड हो गई। अब मैं जाऊँगा यहाँ से, यहाँ से जाने के बाद मैं यहाँ पे एक कर्व करेक्शन के लिए बनाता हूँ, ठीक है। कर्व करेक्शन बनाने के बाद मैं इसको अपने हिसाब से करेक्ट करता हूँ कि मुझे कैसा चाहिए है, किस टोन में मेरी, मुझे ज़्यादा पसंद है मेरी इमेज। तो जनरली लोगों को जो टोन है वो हल्की सी ब्लू पसंद आती है दोस्तों, तो आप अपने हिसाब से करेक्ट कर लीजिए इस इमेज को। ये करेक्ट हो गई इमेज दोस्तों। मैं इसको ब्लू टोन में ही रखता हूँ थोड़ी सी। ये करेक्ट हो गई इमेज दोस्तों हमारी, ठीक है। इस करेक्ट इमेज को करने के बाद मैं क्या चाह रहा हूँ कि मैं ये जो कर्व मैंने एक बार एडजस्ट कर दिया है, तो आप ऐसा कर सकते हैं कि आपने जो फ़ोटो उतारी है उसको एक बार आप इस तरह से कर्व करके करेक्ट कर लीजिए। और चूँकि आपका जो कैमरा चला होगा वो एक ही टोन एक ही लाइट में चला होगा, तो, तो उस हिसाब से आप करेक्शन कर लेंगे यहाँ पे। और उसके बाद आप यहाँ पे सेव कर देंगे ये प्रीसेट, सेव कर्व प्रीसेट। मैंने ये इसको सेव किया। आ, मैं अपने फ़ोल्डर में ले आता हूँ इसको दोस्तों, Pixel-add के फ़ोल्डर में। Pixel-add के फ़ोल्डर में मेरा कलर लैब का ये बना हुआ है। अब मैं इसमें नाम कुछ भी दे सकता हूँ, जीरो वन ही कर देता हूँ और इसको सेव कर देता हूँ दोस्तों। ये मेरा सेव हो गया। अब इसके बाद सेव होने के बाद जब ये सेव हो गया मेरा, तो आ, मुझे यहाँ से इसको इमेज को फ्लैटन करना है, फ्लैटन करना है। फ्लैटन करने के बाद मुझे यहाँ से मोड जो है इसका फिर से आरजीबी करना है, क्योंकि हमें आगे अपना काम पूरा आरजीबी में करना है। और सेव एज कर देना है दोस्तों इस इमेज को। ये इमेज मेरी सेव हो गई और इसको बंद कर देना है और यहाँ से को भी बंद कर देना है। अब दोस्तों मेरा ये एक एक्शन तैयार हो गया। एक्शन जनरली सभी को मालूम होगा कि कैसे बनाया जाता है, पर फिर भी मैंने आपको बता दिया कि कैसे बनाएंगे। ये एक्शन बन गया है मेरा, ये पूरा एक्शन का सेट तैयार है। अब चलिए हम चल बनाते हैं अपने लिए एक drop sheet. Drop sheet generally क्या काम करती है दोस्तों, इसमें आपको बार-बार इमेज खोलने की या बार-बार प्रक्रियाएं दोहराने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप एक बार अपनी एक्शन के हिसाब से ड्रॉप शीट बना लो। ड्रॉप शीट में और भी कमांड चलती हैं, पर मैं अभी आपको करेक्शन के हिसाब से ही बता रहा हूँ। आप अगर आगे अच्छे से जानना चाहेंगे कि ड्रॉप शीट में और किस तरह के काम हो सकते हैं तो वो मैं आपको बता दूंगा। तो दोस्तों उसके ड्रॉप शीट बनाने के लिए मुझे जाना पड़ेगा।
ऑटोमेटिक ये क्रिएट ड्रॉपलेट, ड्रॉपलेट कहलाती है। ऑटोमेटिक में जाके मैंने क्रिएट ड्रॉपलेट बनाया तो मेरे पास एक विंडो खुलेगी दोस्तों। इस विंडो में आपको चूज़ करना होगा कि ये जो आपकी ड्रॉपलेट है वो जाके कहाँ सेव होगी। तो देखिए मैं अपना लैब कलर वाले ही फोल्डर में यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए मेरी ये जो मैंने आपको वहाँ से कर्व की ए सी we file जो है वो यहाँ पे सेव हो चुकी है। अब मैं आपको ये यहाँ पे इसको भी जीरो वन नाम दे देता हूँ, ए पी पी बनेगी हमारी ये। मैं इसको सेव कर देता हूँ और सेव करने के बाद दोस्तों ये देखिए ये डिफ़ॉल्ट पे है अभी। तो मेरे को जाना है अपने लैब कलर के, यहाँ से मेरे को एक्शन सेलेक्ट करना है। तो मैंने सेट कर दिया अपना जो सेट था मेरा वो लैब कलर का सेट था। एक्शन यहाँ पे सेलेक्ट हो गया है, ये देखिए एक नंबर का। इधर पे आपको दो चेक्स चेक बॉक्स ऑन करने पड़ेंगे, ओवरराइड एक्शन ओपन कमांड और इंक्लूड ऑल सब सब फोल्डर। कभी कभी क्या होता है आपके पास जो फोल्डर होते हैं वो एक के अंदर एक होते हैं तो भी आप कर सकते हो। इधर पे मैंने एक डिस्क्रिप्शन में देखिए सेव एंड क्लोज करके एक ऑप्शन रखा हुआ है। जब आप ये ऑप्शन ऑन करेंगे तो यहाँ पे ये चेक बॉक्स आपको ऑन करके रखना पड़ेगा, है ना दोस्तों। तो ये ये मैंने ओके कर दिया। अब दोस्तों आपको लग रहा हो यहाँ तो कुछ हुआ नहीं, तो दोस्तों क्या हुआ है कि मैं अब आपको अपने फोल्डर में लेके चलता हूँ, मेरे Pixel-add के फोल्डर में लेके चलता हूँ मैं आपको। यहाँ पे कलर करेक्शन ये बन गई है दोस्तों मेरी ड्रॉप शीट, ठीक है। अब ये ड्रॉप शीट बन गई है तो क्योंकि ये ड्रॉप शीट को आ, मैं मैं यहाँ पे अपना इस जगह पे विंडोज़ में अपने डेस्कटॉप में रख लेता हूँ। तो ये मेरी ड्रॉप शीट यहाँ पे है। अब ये मैंने सारी इमेज उठाई और एक साथ उठा के इसके अंदर डाल दी। तो दोस्तों अभी आप सोच रहे हो कुछ नहीं हो रहा है ये, तो अभी आपको दिखेगा कि ये प्रोसेसिंग में है। अब देखिए इसने प्रोसेसिंग चालू कर दी है। अब आप बड़े आराम से अपना दूसरे काम कर सकते हैं, और भी काम कर सकते हैं, दूसरे कंप्यूटर में काम कर सकते हैं, अपने दिन के और भी काम कर सकते हैं। और ये क्या करेगा, ये पूरी इमेज को कलर करेक्ट कर देगा। इसमें ब्लू ज़्यादा जाएगा तो ये पहले से करेक्ट थी, और ये ड्रॉप शीट हमारा कंप्लीट काम कर देगी। हमारा मेरा काम ख़त्म हो गया, मेरा करेक्शन हो गया फ़ोटो में। तो मैं देखिए आपको एक एक फ़ोटो खोल के दिखाता हूँ। <coughs> देखिए दोस्त, ये मेरी फ़ोटो में येलो टोन थी, ये येलो टोन कट गई है। और ये देखिए इसमें ज़्यादा आ गई क्योंकि ये मैंने सेव कर दी थी फ़ाइल। हाँ, ये देखिए। तो दोस्तों आप इस तरह से लैब कलर का यूज़ करके बहुत अच्छा कलर करेक्शन कर सकते हो, क्योंकि वो आपको आज़ादी देता है, ब्राइटनेस कंट्रास्ट में अलग से आज़ादी देता है और कलर को खेलने के लिए अलग आज़ादी देता है। तो दोस्तों मेरा ये tutorial यहीं तक था और मैं चाहूँगा कि आप मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और इसको शेयर भी करिए दोस्तों, आपकी हेल्प की मुझे बहुत ज़रूरत है। Thank you. मैं आपका होस्ट निशांत।